नमस्कार मैं हूँ नेहा वर्मा और आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेसिस वक्त की बड़ी खबर निर्भिया केस के हत्यारों से जुड़ी है जिसमें पट्टियाला हाउस कोट ने निर्भिया केस के चारों दोशियों की फासी पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है दोशी के वकील एपी सिंग ने दलील दी थी कि जब तक राश्यपति इस पर फैसला नहीं लेते तब तक अधालत डेट वोरेंट पर रोक लगाए फासी पर रोक के बाद निर्भिया की माने कहा कि सजा पर बार बार रोक लगाना सिस्टम की नाकामी दिखाता है हमारा पू निर्भिया की मा आशा देवी ने कहा कि अधालत दोश्यों को फासी देने के अपने ही आदेश पर अमल करने में इतना वक्त क्यों लगा रही है सजा पर बार बार रोक लगाना सिस्टम की नाकामी दिखाता है हमारा पूरा सिस्टम ही अपराध्यों की मदद करता है इस बी भी दो बार 27 और 12 जन्वरी को फासी दी जा चुकी है दोनों बार टिहाल जेल के अधिकारियों ने यह प्रक्रिया पूरी की यह प्रक्रिया फासी की रिहर्सल मानी जाती है इससे पहले सुप्रीम कोट ने पवन की क्यूरेटिव पर्टेशन खारीज कर दी उसने फासी कोम्र सब्सक्राइब में बदलने के गुहार लगाई थी इस पर जस्टिस एंडवी रमाना की अध्यक्ष्टा वाली पांच जजों की बेच ने कहा कि सजा पर पूर्णर विचार करने का कोई सवाल ही नहीं उत्ता है आई आपको दिखाते हैं निर्भिया की माने कोट के स्पैसल मजिनिमा चाहते हैं तो कहीं न कहीं हमारा पूरा सिस्टम मुझी लमों को साच Prinzip के अभी वह चाहते नहीं के काउट्सम इनकर मुझी नहीं की करते हो लिखाने है吗 सब लोग जाके सरकार से पूछे सुप्रीम कोट से पूछे पटियाला हाउस कोट में क्या कुछ हुआ जानकारे के नुसार ट्राइल कोट ने वारंट पर ड्रोक लगाने के लिए दायर दोशी अक्षे सिंग की याची का चुकराई उसने भी शरिवार को राश्चे पती के पास नई दयायाची का लगाने की बात कही थी अब चारों दोशी विने शर्मा मुके सिंग पवन गुपता और अक्षे सिंग अपने सभी कानूनी विकल्पों का इस्तेमाल कर चुके हैं दोशी पवन के वकील एपी सिंग ने दलील दी कि उसने राश्चे पती को दयायाची का भेजी है जब तक राश्चे पती इस पर फैसला नहीं लेते तब तक अदालत डेट वोरेंट पर रोक लगाए अदालत ने क्यूरेटिव और दयायाची का लगाने में हुई देरी को लेकर पवन के वकील एपी सिंग को फटकार लगाई है जज ने कहा कि किसी की तरह से एक भी गलत कदम उठाया तो नतीजे आपके सामने होंगे अदालत ने सिंग से कहा कि आप आग से खेल रहे हैं चेत जाईए तिहाट प्रशासन अदालत को बताया कि दयायाची का दाखिल करने के बाद रास्टर पती उनसे स्टेटस रिपोर्ट मागेगे जिससे फासी पर अपने आप ही रोक लग जाएगी अब गेंद सरकार के पाले में है और अदालत इसमें कोई भूमिका नहीं है अदालत ने अगले आदेश तक चारो दोश्यों की फासी पर रोक लगाई रास्टर पती के पास दोशी इपवन की दयायाची का लंबित होने के चलते अदालत नहीं फैसला सुनाया अब डेट वरेंट के मताबिक तीन मार्च को सुभे छे बजे दोश्यों को फासी नहीं दी जा सकती आपको बता दे कि कैसे टलती रही इन गुनाहागारों की फासी पट्याला हाउस कोट अब तक तीन बार चारो दोश्यों के डेट वरेंट जारी कर चुका है लेकिन हर बार गुनाहागारों ने कानूनी विकल्पों का इस्तिमाल किया जिससे फासी टल गई पहला डेट वरेंट 7 जन्वरी को जारी हुआ था जिसमें 22 जन्वरी को सुभे 7 बजे फासी देने का आदेश था एक दोशी की दय याची का लंबित रहने के कारण फासी नहीं हुई दूसरा डेट वरेंट 17 जन्वरी को जारी हुआ था जिसमें एक फरवरी को सुभे 6 बजे फासी देने का आदेश हुआ था 31 जन्वरी को कोर्ट ने अनिचित काल के लिए फासी टाली तीसरा डेट वरेंट 17 फरवरी को जारी हुआ था जिसमें 3 मार्च को सुभे 6 बजे फासी का आदेश हुआ था ट्राइल कोर्ट ने अगले आदेश तक दोशियों की फासी पर रोक लगा दी ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवाद थान्यवाद थान्यवाद